हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सभी को मेरा नमस्कार। राधे राधे। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक वर्ष माघ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि पर सकट चौथ का व्रत रखा जाता है। इस व्रत को सकट चौथ के अलावा संकष्टी चतुर्थी, तिलकुट, माघ चतुर्थी आदि नामों से जाना जाता है। सकट चौथ का व्रत प्रथम पूज्य देवता भगवान श्री गणेश को समर्पित है। इस दिन व्रत रखा जाता है और गणेश जी की पूजा की जाती है। इसके बाद रात में चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत का पारण किया जाता है। यह व्रत खास तौर पर महिलाओं द्वारा अपनी संतान की लंबी आयु और सुखी जीवन के लिए रखा जाता है। मान्यता है कि इस व्रत को करने से विघ्नहर्ता गणेश संतान के सारे संकटों को दूर करते हैं। तो आइए जानते हैं 2024 में सकट चौथ कब है। पंचांग के अनुसार माघ माह के कृष्ण पक्ष की सकट चतुर्थी तिथि की शुरुआत 29 जनवरी 2024 को सुबह छः बजकर दस मिनट पर होगी। अगले दिन इसका समापन 30 जनवरी 2024 को सुबह आठ बजकर चौवन मिनट पर होगा। ऐसे में इस साल सकट चौथ का व्रत 29 जनवरी 2024 को रखा जाएगा। सकट चौथ पर चंद्रमा को अर्घ देने का टाइम और चंद्रमा का निकलने का टाइम। चंद्रोदय का समय है रात को नौ बजकर दस मिनट से देश के अलग अलग हिस्सों में चंद्रोदय का समय अलग अलग ही होगा, लेकिन जो शुरुआत होगी वो नौ बजकर दस मिनट से होगी। तो देखिए, ये तो हमने चंद्रोदय का समय बता दिया और इसका महत्व, लेकिन अगर आपके यहाँ चंद्रमा नहीं निकलता है तो आपको पूजा कैसे करनी है इस बारे में और जानते हैं। देखिए, अगर चंद्रमा नहीं निकलता है तो मैंने एक वीडियो शेयर किया है कि आप एक चांदी की प्लेट में या फिर आप एक स्टील की प्लेट में गोल आकार का चंद्रमा बनाकर उसके सामने चंद्रमा का रूप देकर विधिवत पूजा कर कर भी चंद्रमा का रूप उसे दे सकते हैं और पूजा कर सकते हैं। वहाँ पर भी आप भगवान गणेश के आगे हाथ जोड़कर पूजा कर सकते हैं। सकट चौथ के सारे वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। सभी को राधे राधे, सकट चौथ की हार्दिक शुभकामनाएं।